हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी लोग का एक बार फिर से studypowerpoint में। आज की वीडियो आपके कॉलेज ओपन को लेने को है, क्योंकि साथियों देखिए आप लोगों की जो परीक्षा है ना 20 जुलाई 2023 तक आपकी लगभग समाप्त करेगी, लेकिन कुछ स्टूडेंट और कहीं कहीं कर रह गया था जो कि लगभग 26-27 जुलाई 2023 के आसपास कराई गई, मतलब सब चीजें हो गया। इसके बाद आप लोगों का प्रैक्टिकल एग्जाम्स कराए गए, उसमें भी बोर्ड ने डेट बढ़ा बढ़ा के बातें की, ठीक है, जिसमें कराया गया सभी लोग का प्रैक्टिकल, आप लोग को पता ही है। उसके बाद बात यह आई कि भाई जो मार्क्स अपलोड करने थे ना उसके, मतलब प्रैक्टिकल वगैरह जो चले तो 15 तक चले, ठीक, 15 अगस्त 2023 तक। उसके बाद बोर्ड ने ना 20 तक मैक्सिमम डेट दिया है, नंबर्स अपलोड कर दो, यहां सब सब बातें ठीक है। लेकिन बोर्ड ने आज तो ये बात दूसरी बार अपडेट आई तो मैं वीडियो बना रहा हूं, लेकिन इससे पहले एक बार अपडेट आई तो उस समय वीडियोस नहीं बना पाया था। बोर्ड ने क्या किया, तुरंत कॉलेज ओपन होने को लेकर के एक नोटिस जारी कर दिया और जो शैक्षणिक कैलेंडर होता है, एकेडमिक कैलेंडर होता है, उसे जारी कर दिया। आज की इस वीडियो में वही समझेंगे आखिर कब आपकी परीक्षा होने वाली है, कब आपका कॉलेज खुलेगा। और साथ ही साथ साथियों यदि आपका कॉलेज खुल गया है ना तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा, ताकि मुझे पता चल पाए भाई आपका कॉलेज ओपन हो चुका है, सभी बच्चे कॉलेज की तरफ जा रहे हैं। तो साथियों आगे बढ़े उससे पहले आपकी जानकारी को बता दूं, जैसे ही बोर्ड ने नोटिस जारी किया ना उससे पहले 1 अगस्त 2023 से साथियों मैंने आप लोगों की जो नई सेमेस्टर की क्लासेस है, first semester, third semester, fifth semester की new class, all branch all subject हमने स्टार्ट कर दिए हैं। studypowerpoint ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहां से आप लाइव रिकॉर्डेड जो भी क्लास है वो कर सकते हैं। बहुत ही मिनिमम फी, अभी डिस्काउंट भी चल रहा है, जाइए लाभ उठाइए और अपनी पढ़ाई कीजिए। तो साथियों आपको सभी चीजें, सभी कोर्सेस यहाँ पे मिल जाएंगे ऑलमोस्ट, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। तो साथियों जैसा कि हमने आपको बेसिक तो बता दिया, पेपर, परीक्षा और ये सब प्रैक्टिकल होगा कब हुआ। आइए देखते हैं कि आपका कॉलेज पे क्या असर हो रहा है और साथ ही साथ जो पेपर आगे होने वाला है, यानी देखिए बोर्ड ने तो सिक्स सेमेस्टर नाम दिया है, यानी सिक्स मंथ में पेपर ऊपर होगा, लेकिन क्या सिक्स मंथ में सब चीजें कैसे अरेंज की जाती हैं इसके बारे में भी बताऊंगा। इंपॉर्टेंट वीडियो है, देखिए, ये नहीं कि स्किप कर दीजिए, ठीक है। और अपने मित्रों के साथ भी इस वीडियो को जरूर साझा करिएगा। आइए दिखाते हैं। तो साथियों देखिए 4 सितंबर 2023 को बोर्ड ने दूसरी बार नोटिस जारी कराया। बोर्ड की ऑफिशियल साइट से पे नहीं दिखेगा आप लोगों को, ईमेल पे आता है तो वहां से अपने को प्राप्त हुआ। तो साथियों देख सकते हैं दिसंबर 2023 में, ठीक है, जो परीक्षा होने वाली है उसके लिए यह जारी किया गया है, ठीक। क्योंकि आपको पता होना चाहिए आपका फर्स्ट सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फिफ्थ सेमेस्टर या आपका अगस्त से लेकर के दिसंबर के बीच तक का होता है। वो बात अलग है, जुलाई कब पिछली बार देखा गया, मतलब जनवरी चला गया, फरवरी गया, मार्च तक चला गया काफी बार, तो डिले की वजह से गया है। दूसरा सेमेस्टर लगभग फरवरी, मतलब जनवरी लास्ट से ही आपका, या स्टार्टिंग फरवरी से लेकर जुलाई तक, जून तक के आसपास में चलता है। तो ये देखिए आपके टाइमिंग होती है। तो साथियों आगे की तरफ बढ़ेंगे, देखिए कहाँ सीधे क्या जा रहा है, परीक्षा को लेकर के जारी किया गया। उपरोक्त जो भी विषय है उसमें सेमेस्टर का जो सत्र है, यानी फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर, उसमें भी थर्ड और फिफ्थ की बात करा, फर्स्ट की नहीं, फर्स्ट की तो अभी काउंसलिंग चल रही है। तो यहाँ पे साथियों 16 अगस्त 2023 से प्रारंभ हो रहा है, मतलब आपका कॉलेज ओपन हो गया मेरे भाई 16 अगस्त 2023 से। लेकिन वो बात अलग है कि बच्चे नहीं गए, कॉलेज उतना अभी एक्टिव नहीं हुआ। लेकिन मैं साथियों आपकी जानकारी बता दूं, मेरे यहाँ जो कॉलेज है वो भाई ओपन 16 तारीख से था ना, 20 तारीख से, मतलब 16 तो नहीं हुआ, 20 से शायद बच्चे जाना स्टार्ट कर दिए हैं। अब चल रहा है एकदम प्रॉपर, पूरी क्लास चल रही है, पूरी चीजें चल रही हैं, तो आप समझ सकते हैं क्या मैं कर रहा हूं। आगे की तरफ चले तो साथियों आप देख सकते हैं पूरा निर्देश, मतलब निर्देश जारी कर दिया गया किस किस तरीके से होगा, क्या योजना बना के सब काम करना वो चीज। और साथियों एक बार फिर से अपने नए सचिव का स्वागत करिए। इस समय आपके सचिव है अजीत कुमार मिश्र जी, नए सचिव बनाए गए हैं, तो आपको पता होना चाहिए जो पिछले वाले सर थे वो हटा दिए गए हैं, ठीक है। आगे आइए तो साथियों आगे की तरफ अगर हम बढ़ेंगे तो जो आपका एकेडमिक कैलेंडर जारी किया 2023-24 के लिए, जिसमें साथियों आप देख पाएंगे जो आपका पढ़ने लिखने का काम है ना, ठीक है, जो पढ़ने लिखने का काम है साथियों वह 16 अगस्त 2023 से देखिए स्टार्ट कर दिए गए। कितने से? 16 अगस्त 2023 से साथियों आपके स्टार्ट हो गए हैं, ठीक। कब तक चलेंगे? 16 दिसंबर 2023 तक साथियों ये चलेंगे, आप लोग देख सकते हैं यही आपका टाइम है। इस 16 अगस्त से लेकर 16 दिसंबर के बीच में टोटल 90 डेज हो रहे हैं। आपको अगर सर ये तो ज्यादा हो रहा है, अगर जोड़ोगे भाई सितंबर तक, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 4 महीने हो जा रहा है। लेकिन देखिए भाई इसमें छुट्टी भी होगी, तो छुट्टी को निकाल देंगे तो 90 दिन क्लास चलना जरूरी है ना। तो देखिए इसलिए आपका यहाँ पे ये चीजें हो गई हैं, आप समझ सकते हैं मैं क्या कर रहा हूं। तो इतने के बीच में आपकी परीक्षा हो जाएगी, मतलब इतने में पढ़ना है, इसके बाद सब काम होगा। आगे देखिए, अगर कोई स्टूडेंट डी फार्मा वाला है ना, तो डी फार्मा स्टूडेंट यानी ईयरली सिस्टम वालों का 16 अगस्त से इनका भी चालू हो रहा है, ठीक, लेकिन खत्म कब होगा ये नहीं बताया गया। साथ ही साथ साथियों अगर कोई नवप्रवेशित स्टूडेंट है ना, मतलब जो नए नए स्टूडेंट हमारे आ रहे हैं, फर्स्ट ईयर वाले आपके जूनियर आ रहे हैं ना, उनका भी देखिए यहाँ पे दे दिया गया है कि नए वाले जो छात्र हैं उनका नामांकन वगैरह जो भी चीज है वह पठन पाठन 15 सितंबर से होगा, नामांकन वगैरह 15 से स्टार्ट किया जाएगा। परीक्षा फॉर्म अगर हम बात भरने की बात करें तो 15 नवंबर से 25 नवंबर के बीच में आप लोग के परीक्षा फॉर्म भरा जाएंगे, तो दूर की बात है, अभी तो हम लोग को ऊपर वाले से ही मतलब था। अगर वहीं पे हम बात करें परीक्षा फॉर्म वगैरह तो हो गया, ऑनलाइन आपके जो अनुक्रमांक रोल नंबर वगैरह जनरेट किए जाते हैं वो चीज आपका 26 नवंबर से 2 दिसंबर के बीच में जारी किया जाएगा साथियों, इसके बारे में बता दिया बोर्ड ने। आगे यदि बढ़ेंगे साथियों, ऑनलाइन प्रवेश पत्र यानी एडमिट कार्ड जो आने की बात हो रही है वो 15 दिसंबर से लेकर 20 दिसंबर के बीच में आप लोगों को आने की बात कही गई है। साथ ही साथ देखिए जो सेशनल नंबर्स होते हैं जो कॉलेज प्रोवाइड कराता है वो नंबर साथियों उसकी फीडिंग की मतलब ऐड करने की या पोर्टल पे चढ़ाने की जो डेट है वह 3 दिसंबर से लेकर 15 दिसंबर के बीच में दे दिया गया है, इसी बीच में कराना है। उसके साथ साथियों अगर हम मतलब प्रैक्टिकल एग्जाम्स की बात करें तो 17 दिसंबर से लेकर 26 दिसंबर के बीच में इसके प्रैक्टिकल एग्जाम्स वगैरह की जो नंबर वंबर चढ़ाना कराना और ये सब दिया गया, लेकिन हो नहीं पाएगा। उसके बाद जो आपकी मेन परीक्षा है मेरे भाई ना, जो सेमेस्टर की आपकी परीक्षा होने वाली है, ये आपका 27 दिसंबर से लेके 7 जनवरी 2023 के बीच में करा ली जाएंगे। देखिए साथियों ये परीक्षा 100% अभी से बोल रहा हूं, अभी देखो सेमेस्टर स्टार्ट हुआ, अभी बोल रहा हूं, इतने डेट को तो नहीं होगी, ये बढ़ेगी आगे, लेकिन कितनी बढ़ेगी ये नहीं कहा जा सकता, ये डिपेंड करता है फर्स्ट ईयर वाले काउंसलिंग और ये सबको लेते हुए, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट भाई इस डेट को तो नहीं होगी, दे दिया है, क्योंकि देखिए बोर्ड का जो लोचा है ना, अगर बोर्ड सही काम करता है, कॉलेज वाले गड़बड़ निकल जाते हैं। सब कॉलेज वाले की बात नहीं कर रहा, बहुत कॉलेज वाले बहुत अच्छे समय पे सब काम करते हैं, लेकिन बहुत कॉलेज वाले एकदम लोचा कर देते हैं। उसकी बात अगर कॉलेज वाले सही कर दिए तो बोर्ड कभी कभी लोचा कर जाता है, ठीक है। तो इस वजह से भाई यहाँ पे तो ये नहीं होगा, लेकिन हाँ ये वाली जो चीज है समझ के चलिए, यह 10 से 12 दिन, ठीक है, 10 से 12 दिन या 10 से 15 दिन सीधे ले लीजिए, 10 से 15 दिन साथियों आपका आगे पीछे होता है, मतलब पहले तो नहीं आएगा, बाद ही जाएगा, लेकिन जनवरी तक में आपकी एग्जाम मेरे हिसाब से पूरे पूरे करा लिए जाएंगे। एकदम मन लगा करके पढ़िएगा साथियों, ठीक। तो साथियों ये देखिए आपका पूरा पूरा रहा, और देखिए इसमें बता भी दिया गया है कि 90 दिन, देखिए शैक्षणिक जो कैलेंडर जारी होता है उसमें 90 दिन क्लास, मतलब क्लास चलनी चाहिए, तो देखिए बोल दिया 90 दिन क्लास चलेगा, ठीक है। इसमें भाई नियम वगैरह जो है वो चीजें को अकॉर्डिंग, बाकी जो भी इसमें छुट्टियां, जैसे जो छुट्टियां उट्टियां आती हैं, जैसे दीपावली आ गया, ठीक है, और भी जो भी चीजें आती हैं, इन सब की जो छुट्टियां भी नवरात्र वगैरह और तमाम छुट्टियां आती हैं, वो सब छुट्टियों को निकाल दें, ठीक। तो और संडे को, संडे ले लें और छुट्टियों को ऐड कर दें, तो टोटल छुट्टियां जो पड़ रही है वो इकतीस छुट्टियां पड़ रही हैं, यानी पूरा पूरा एक मंथ छुट्टी है अगर सीधा सीधा देखें तो। लेकिन यहाँ पे भाई आपकी लेकर के पूरे इकतीस दिन छुट्टी रहेगी, तो आपका नब्बे दिन क्लास चल पाएगा, और इसी के बीच में आप लोगों की साथियों परीक्षा करा ली जाएगी, ठीक है। तो I hope साथियों आप समझ गए होंगे मैं किस बारे में बात कर रहा था कि पूरा टॉपिक हो चुका है कवर, कि कॉलेज खुलने को लेकर के। तो आप लोग का कॉलेज खुल जाए तो आप जाइए कॉलेज, अटेंडेंस अपनी बनाइए। देखिए कॉलेज वैसे तो देखो हंड्रेड परसेंट मैं एक चीज बता दूं, हंड्रेड परसेंट कुछ लोग कॉलेज जाते हैं तो इसकी उतनी जरूरत नहीं है, आपकी अटेंडेंस कम से कम अस्सी परसेंट होनी चाहिए, ठीक है, कम से कम अस्सी परसेंट होनी चाहिए, जिससे कि आपको काफी अच्छा रहेगा। मतलब इससे क्या होगा, बाहरी दुनिया भी इंजॉय कर पाएंगे, और इतना ही नहीं सिर्फ बाहरी दुनिया इंजॉय कर, भाई इसमें आपकी पढ़ाई भी हो जाएगी ठीक ठाक, नहीं तो सिर्फ हंड्रेड परसेंट रिजल्ट रहेगा, बाहरी दुनिया या घूमना टलना वो चीजें साथियों आप लोग नहीं देख पाओगे। तो I hope आप ये चीजें समझ गए होंगे। यह वीडियोस देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। मुलाकात होगी ऐसे ही किसी अगले वीडियो में। Thank you to all of you.